Hello everyone, Aditya here. अगर आप excel में काम कर रहे हैं और आपके पास दो डेटा है और उनमें difference है, आपको उनमें कंपैरिजन करना है और difference को फाइंड आउट करना है। अगर ये काम आप मैनुअली करेंगे तो आपको बहुत सारा टाइम लग सकता है और डेटा बड़ा है तो ये इम्पॉसिबल है। मैं आज आपको excel में ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आप दो डेटा के difference को विद इन मिनट फाइंड आउट कर सकते हैं। ये difference बहुत बार हमारे डेटा में होता है, जैसे कि देखिए जी एस टी वन जो कि ऑनलाइन फाइल किया हुआ है और बुक्स ऑफ अकाउंट में जो सेल्स है, जी एस टी टू ए जो कि परचेस हमारा ऑनलाइन रिफ्लेक्ट हुआ है और बुक्स में जो परचेस है, या फिर अदर बहुत सारे डेटा होते हैं जिनमें डिफरेंसेस होते हैं। अगर हम उनको क्विकली फाइंड आउट करना चाहते हैं तो किस तरह से कर सकते हैं। मुझे तो ये दिन में सात आठ बार फाइंड आउट करना पड़ता है, दो शीट में कंपेरिजन करना पड़ता है और difference क्या है वो फाइंड आउट करना पड़ता है। तो देखिए मेरे पास दो शीट है, ये कि जी एस टी वन की शीट है, ये ऑनलाइन मतलब हमने G S T one file किया हुआ है, उसको मैंने डाउनलोड किया है, और ये बुक्स में हमारा जो सेल्स है उसका ये शीट है। अभी दोनों में difference है कि नहीं देखते हैं हम। मैं इसको टोटल को कॉपी करता हूँ कंट्रोल सी करके और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे माइनस लगाता हूँ, माइनस। देखिए दोनों में एक difference है, ये difference किस इनवॉइस में है वो हमें फाइंड आउट करना है और करेक्ट करना है। तो यहाँ पर हम एक बेस पकड़ेंगे, जैसे कि इनवॉइस नंबर या फिर जीएसटी नंबर। मैं अभी जीएसटी नंबर के बेस में फाइंड आउट करता हूँ कि कौन से इनवॉइस एक कमी है या फिर अमाउंट में कमी है, ठीक है। तो मैं सिंपली ये ऑनलाइन का डेटा है जीएसटी वन, इसको कॉपी करता हूँ और न्यू शीट में पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे मैं टाइप लिखता हूँ, मतलब कौन सा डेटा है ये, तो ये ऑनलाइन। आप कुछ भी लिख सकते हैं जो कि आपको अच्छा लगा है, आपको समझ में ऐसा आप कर सकते हैं। और यहाँ पे इस डेटा को मैं कॉपी करता हूँ बुक्स के और इसके नीचे पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ, ये हेडिंग मैं पहले डिलीट कर देता हूँ क्योंकि ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे बुक्स लिखता हूँ, इसको कॉपी करता हूँ और नीचे से पूरा पेस्ट कर देता हूँ। मतलब हमारे पास अभी दोनों डेटा है, ऑनलाइन और उसके नीचे बुक्स। अभी सिंपल हम पूरे डेटा को सिलेक्ट करेंगे कंट्रोल ए करके, या फिर आप यहाँ पे जाइए control shift right arrow, control shift down arrow. अब ये पूरा डेटा हमारा सिलेक्ट हो चुका है। अभी हम जाएंगे इंसर्ट के ऊपर और pivot टेबल। यहाँ पे हमें ये हमारा लोकेशन इसमें कैप्चर हुआ है। अभी न्यू वर्कशीट में हमें इसको लेना है और ओके। इसमें हम किसके बेस पर फाइंड आउट करना चाहते हैं, तो जीएसटी नंबर, ये कस्टमर जीएसटीएन, मैं इसको रॉ टेबल में लेता हूँ। और हमारे अमाउंट जो है वो हम किसी भी अमाउंट से फाइंड आउट कर सकते हैं, मतलब taxable, IGST, CGST, SGST, total tax, total, मतलब सब में एक difference रहेगा। मैं यहाँ पर टोटल टैक्स से फाइंड आउट करता हूँ क्योंकि ज़्यादातर बार हम टोटल टैक्स से कंपेरिजन करते हैं।
और यहाँ पे जो हमारा टाइप है, यानी ऑनलाइन या बुक्स में, तो टाइप को मैं कॉलम लेवल में डाल देता हूँ। अभी डिवाइड हो चुका है, मैं अभी इसको कंट्रोल ए करता हूँ, यानी पूरा select, control C copy, control alt V और यहाँ पे वैल्यूज इंटर, यानी स्पेशल पेस्ट कर दिया। अभी देखिए यहाँ पर रॉ टेबल में जीएसटी नंबर आ चुका है, यहाँ पे बुक्स का हमारा जो डेटा है अमाउंट है वो आ चुकी है, और यहाँ पे ऑनलाइन यानी जीएसटी वन का ऑनलाइन जो अपलोड किया है उसकी भी अमाउंट आ चुकी है, और यहाँ पे ग्रैंड टोटल। अभी हमें कंपैरिजन करना है, इसलिए ग्रैंड टोटल नहीं चाहिए, हमें चाहिए difference. मैं यहाँ पे difference लिख देता हूँ, is equal to books minus online. इसको मैं कॉपी कर देता हूँ और पूरा पेस्ट कर देता हूँ। अभी मैं इसको सिलेक्ट करके फिल्टर लगाता हूँ, कंट्रोल शिफ्ट एल। अभी difference में जाके मैं फिल्टर ओपन करूंगा। जब भी आपको फिल्टर ओपन करना है आप प्रेस कीजिए अल्ट डाउन एरो, यहाँ पे यहाँ पर जंप करने के लिए प्रेस कीजिए ई और टैब प्रेस करके नीचे आइए और देखिए यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर हमें difference मिल रहा है। देखिए ये दो इनवॉइस में हमें difference मिल रहा है। हम इसको कॉपी करेंगे और देखेंगे ऑनलाइन में क्या है इसका। यहाँ पे कस्टमर जीएसटी में जाके हम सर्च करते हैं, देखिए यहाँ पर कोई ट्रांजेक्शन नहीं है ऑनलाइन में, और बुक्स में, बुक्स में दो बिल है, लेकिन ऑनलाइन में हमने कोई भी बिल अपलोड नहीं किया हुआ है जीएसटी वन में। तो इस तरह से हम फाइंड आउट कर सकते हैं और जो भी एक्शन लेना है आप ले सकते हैं। आप इसको कॉपी करके दूसरे शीट में भी ले सकते हैं, कंट्रोल सी कंट्रोल एन। ये दो बिल में हमारे बुक्स में तो है लेकिन जीएसटी वन में अपलोड नहीं किए हुए। और ये दूसरा जो जीएसटी नंबर है इसको भी कॉपी करता हूँ मैं और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ जीएसटी वन में ऑनलाइन, और बुक्स अकाउंट में जाके इसको सर्च करता हूँ। देखिए बुक्स में दो एंट्रीज है लेकिन ऑनलाइन में सिर्फ एक एंट्री है, 81 081 दोनों सेम ही अमाउंट के है, 205 20, मतलब ये जो है ये एंट्री हमारी ऑनलाइन में नहीं है। तो इस तरह से आप फाइंड आउट कर सकते हैं कि कौन से पार्टीज में या कौन से इनवॉइस में difference है और जो भी आपको एक्शन लेना है ले सकते हैं। अभी हम देखते हैं कि यहाँ पर इनवॉइस नंबर से हम लिखते हैं, मैं इसको डिलीट कर देता हूँ और मैं इसको फाइंड आउट करता हूँ इनवॉइस नंबर के ऊपर। अभी हम इसको इनवॉइस नंबर पे फाइंड आउट करेंगे तो मैं इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ पे न्यू शीट में लेता हूँ। यहाँ पे मैं लिखता हूँ टाइप ऑनलाइन और बुक्स का मैं डेटा कॉपी करता हूँ, हेडिंग डिलीट।
अभी मैं इसको pivot लगाता हूँ, मतलब अभी हम इनवॉइस नंबर पे इसको सर्च करेंगे। Insert pivot table, new worksheet, यहाँ पर इनवॉइस नंबर लेंगे, पिछली बार हमने जीएसटी नंबर पे किया था, और टोटल टैक्स वैल्यूज में, और टाइप लेंगे हम कॉलम लेवल में, कंट्रोल ए यानी पूरा सिलेक्ट, कंट्रोल सी और पेस्ट स्पेशल वैल्यूज। यहाँ पे difference find आउट करते हैं, is equal to books minus online, control C paste कर देता हूँ, पूरा सिलेक्ट करके कंट्रोल शिफ्ट एल यानी फिल्टर। अभी देखिए हमें बता रही है ये टू जो ये थ्री इनवॉइस है इनमें गैप है। इस तरह से अगर हम इनवॉइस से बेस पर भी फाइंड आउट करना चाहते हैं तो इसको कर सकते हैं। देखिए इसमें ये इनवॉइस नंबर नहीं ऑनलाइन में, बुक्स में ये इनवॉइस है। इस तरह किसके भी बेस पर, चाहे वो इनवॉइस नंबर हो या फिर जीएसटी नंबर हो या फिर आपका डेटा कुछ डिफरेंट है, तो वहां पर जो कॉमन वैल्यूज हो गए उसके ऊपर आप pivot लगा के difference को ढूंढ सकते हैं और आपकी जो प्रोडक्टिविटी है उसको डबल कर सकते हैं। तो आपको ये difference फाइंड आउट करने की ट्रिक कैसी लगी वो जरूर मुझे कमेंट करके बताइए। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मैं इसमें बहुत सारे वीडियोस अपलोड करता हूँ जो आपके प्रोडक्टिविटी को डबल कर सकते हैं। Thank you.